हेलो दोस्तों, मैं हूं सुमित और आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले इस FPS meter के बारे में। तो काफ़ी सारे लोगों की डिमांड थी कि मैं ये जो FPS meter है इसके ऊपर वीडियो बनाऊं। ये एक लाइव FPS meter है जो कि थर्ड पार्टी तरीके से हमें डालना पड़ता है और अभी मैं आपको लाइव दिखा भी देता हूँ। जैसे कि आपको पता होगा BGMI में ग्राफिक्स की सेटिंग होती है, तो मीडियम में कितने FPS देता है वो आप देख लेना। सॉरी, ये लॉबी में वर्क करेगा। तो लॉबी में आप देख सकते हो जैसे ही मैंने किया तो यहाँ पर ट्वेंटी FPS तक जाता है। हाई पे आपको पता होगा तीस से तीस तक आसपास FPS जाता है और अल्ट्रा में चालीस होता है और एक्सट्रीम में होता है आपका सिक्सटी। तो देख सकते हो अब यहाँ पर सिक्सटी से ऊपर नहीं जाएगा क्योंकि बिल्कुल ये लाइव है। यहाँ पर आप देख सकते हो बिल्कुल ये लाइव देखने को मिलता है और नाइन्टी FPS पे क्लिक करने के बाद ये नाइन्टी FPS तक टच करता है, उससे ऊपर ये जा ही नहीं सकता क्योंकि जो गेम है वो नाइन्टी को सपोर्ट करता है। उससे ऊपर कब जाएगा, हमारे स्क्रीन पर हम चले जाते हैं तब। आप देख सकते हो मेरी डिस्प्ले जो वन ट्वेंटी हर्ट्ज की है तो वन ट्वेंटी FPS तक ये जाता है। यहाँ पर देख सकते हो अभी मैं कुछ यहाँ पर जैसे कि फ़ोन यूज़ कर रहा हूँ तो ये वन ट्वेंटी तक चला जाएगा। देख सकते हो यहाँ पर वन ट्वेंटी तक ये जा रहा है। अब कुछ भी नहीं करूँगा तो ये जीरो पे आ जाएगा क्योंकि मैं कोई भी यानी कि कुछ भी यहाँ पर नहीं कर रहा स्क्रीन पे, इस वजह से ये यहाँ पर जीरो कहीं पे भी मेरे FPS वगैरह यूज़ नहीं हो रहे। तो आज की इस वीडियो में हम इसी के बारे में बात करेंगे कैसे आप इसको किसी भी एंड्रॉइड डिवाइस के अंदर इनेबल कर सकते हो। तीन तरीके बताऊंगा, तीनों तरीके काफ़ी बढ़िया। बस एक छोटी सी रिक्वेस्ट रहेगी यार, आपने काफ़ी ज़्यादा रिक्वेस्ट की थी इस FPS meter को लाने के लिए, तो मैं वीडियो लेके आ रहा हूँ। आपका काम ये होता है इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करो, कमेंट में भाई जो भी हो यार कमेंट कर दो, अच्छा बुरा कैसा भी हो प्लीज़ कमेंट कर देना, जिससे कि मेरे को पता चले आपको ये वीडियो पसंद आई है। इन फ्यूचर आप जो भी रिक्वेस्ट करोगे उसके ऊपर मैं वीडियो लेके आ पाऊँ, तो लाइक और कमेंट जरूर से कर देना। अब यहाँ पर आप देख सकते हो मेरे डिवाइस में कोई भी FPS यहाँ पर चालू नहीं है। तो अब मैं आपको बताता हूँ आपको सिंपल करना क्या है। तो यहाँ पर हम चलते हैं अबाउट फोन में। अबाउट फोन में जाने के बाद यहाँ पर हम चलते हैं OS version में। आपको कोई भी OS version हो सकता है, इस पर आपको सिंपल तीन चार बार टैप करना, डेवलपर वर्जन इनेबल हो जाएगा। काफ़ी सारे डिवाइस में ना ये चीज़ बिल्ड नंबर से होती है, तो आप अपने ट्राई कर लेना। जो भी आपके पास फोन हो, आप यूट्यूब पर या फिर गूगल पर सर्च करोगे तो आपको पता चल जाएगा कि आप डेवलपर वर्जन कैसे इनेबल कर सकते हो। अब एडिशनल सेटिंग्स में जाओगे, यहाँ पर डेवलपर ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा। या अगर आपको कहीं पर ना दिखे तो यहाँ पर ना सर्च का बटन होता है, आप यहाँ पर भी लिखोगे, जैसे कि मैं DEV लिखता हूँ तो डेवलपर ऑप्शन आ जाएगा। ये इनेबल करने के बाद आएगा। अब सिंपल अब आपको यहाँ पर मैं दिखा देता हूँ। देखो यहाँ पर दो FPS meter पहले से इनेबल रहते हैं, वो मैं आपको दिखाता हूँ। यहाँ पर हम चलते हैं, एक तो ये सौ FPS rate, यहाँ पर हम जाते हैं, देख सकते हैं ये वन ट्वेंटी यहाँ पर दिखा रहा है, बट ये ना एक्चुअल लाइव नहीं होता। जहाँ पर वन ट्वेंटी है वहाँ वन ट्वेंटी दिखाएगा, जहाँ पर सिक्सटी होना होता है ये सिक्सटी दिखाएगा। देख सकते हैं यहाँ पर गया तो मैं सिक्सटी हो गया। ये लाइव नहीं चलता, ऊपर नीचे नहीं होता, इसलिए काफ़ी ज़्यादा इरिटेटिंग है, तो इसलिए मैं इसको यूज़ नहीं करता। तो इसको हम यहाँ पर जाते हैं, एक तो पहला तो ये वाला हो गया, ये मैंने आपको बता दिया जिससे कि आप यूज़ कर पाओ। दूसरा जो आप नीचे स्क्रॉल डाउन करोगे सारे फ़ोन के अंदर मिलेगा, ऐसा नहीं कि खाली इसी फ़ोन के अंदर मिल रहा है। नीचे आप जाओगे तो यहाँ पर ना आपको एक पावर मॉनिटर करके देखने को मिल जाएगा। वो कौन सा चीज़ है वो यहाँ पर मैं आपको दिखाता हूँ। ये देख सकते हो यहाँ पर पावर कंज्यूमेंस देखने को मिल जाएगा। इसमें आप जैसे टैप करोगे तो यहाँ पर जैसे यहाँ पर लिखा हुआ फ्रेम रेट मॉनिटर टूल, आप जैसे इस पर टैप करोगे तो ये भी यहाँ पर आपको देखने को मिलता है। यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ पर आपको FPS शो कर रहा है। जैसे कि यहाँ पर मैं गेम चालू कर देता हूँ, गेम चालू करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ पर आपको FPS देखने को मिल जाएंगे। ये देख सकते हो यहाँ पर ये नॉर्मल है जो कि काफ़ी सारे लोगों को पता होगा।
अभी जो मेरा वाला जो मैं यूज़ करता हूँ वो भी मैं यहाँ पर आपको दिखाने वाला हूँ, थोड़ा सा ठंड रखो। क्या है कि अब देखो ये गेम का दिखा रहा है कि ये मैक्स इतने एफपीएस तक ही जाएगा और टोटल एफपीएस कितने आ रहे हैं लाइव आप देख सकते हो ये। तो ये काफ़ी ज़्यादा छोटा होता है, काफ़ी ज़्यादा लोगों को दिक्कत होती है। ये चीज़ भी आप यहाँ से ट्राई कर सकते हो, जैसे कि मैंने यहाँ पर इसको यूज़ किया। अभी आप देख सकते हो यहाँ पर हम चले गए लॉबी पे। लॉबी में जाने के बाद अब देख सकते हो जैसे मैं इसको यहाँ पर यूज़ कर रहा हूँ तो नाइन्टी, एटी एट, सेवेंटी यानी कि लाइव ये आपका यहाँ पर काउंट कर रहा है। तो आप इसको भी यहाँ पर यूज़ कर सकते हो, बट हम यूज़ करने वाले जो कि मेरा वाला है वो, बट उसमें क्या दिक्कत है वो अभी मैं बताता हूँ। पहले हम इसको यहाँ पर स्टॉप कर देते हैं। ये सब होने के बाद अब आपको जो मैं यूज़ करता हूँ उसको यूज़ करने के लिए सिंपल यहाँ पर जाना है, यहाँ पर आपको ये सर्च करना है। पहले तो आपको ये सुजुकी सर्च करना है, ये आपको एप्लीकेशन मिलेगा, ये डाउनलोड कर लेना। दूसरा आपको सुजुकी एफपीएस सर्च करना है और ये वाला एप्लीकेशन आएगा, देख सकते हो ये वाला एफपीएस लिखा हुआ आएगा, इसको भी यहाँ पर आपको दोनों को डाउनलोड कर लेना है। ये दोनों डाउनलोड होने के बाद अब यहाँ पर बता देता हूँ, देखो इसके अंदर ना थोड़ी चीज़ें आपको करनी पड़ती है, वो क्या क्या चीज़ें वो मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले हम सुजुकी एप्लीकेशन ओपन करेंगे, ये सब कुछ यहाँ पर पेयरिंग वगैरह का बोलेगा। बाई चांस ये आपका वर्क ना करे तो यहाँ पर ना आपको स्टेप बाय स्टेप गाइड दे रखी है, कोई दिक्कत आती है तो यहाँ से आप देख के कर सकते हो। बट यहाँ पर मैं बताता हूँ, अगर आपका शाओमी का फ़ोन है या फिर रेडमी, पोको, एम आई का फ़ोन है तो इसके लिए आपको करना क्या, ये चीज़ मैं बताता हूँ। यहाँ पर जाना, आपको सेटिंग्स में चले जाना, फिर दोबारा हमें डेवलपर ऑप्शन में जाना है। यहाँ पर आपको दो तीन चीज़ें करनी पड़ेगी और अलग अलग डिवाइस में अलग अलग चीज़ होगी, बट ये Xiaomi, MI, Poco में ये चीज़ आपको करनी पड़ेगी ही पड़ेगी। सिंपल यहाँ पर आपको जाना, सबसे पहले यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर वायरलेस डीबगिंग लिखा होगा, ये तो सारे डिवाइस में वर्क करता है, ये सब कुछ सबके डिवाइस में करना ही पड़ेगा। ये चालू करने के बाद यहाँ पर ना आपको देखो ये जो चीज़ है ना, ये यूएसबी यहाँ पर सिक्योरिटी सेटिंग ये आपका बंद होगा। सिंपल आपको चालू करना है, कुछ इस तरह से ही परमिशन मांगेगा, इसको आपको परमिशन देना है, ये जरूर दोगे तभी वर्क करेगा, अदरवाइज ये वर्क नहीं करेगा। तो मैं इसको यहाँ पर जल्दी से परमिशन देता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हो ये भी हमारे यहाँ पर चालू हो चुका है और यहाँ पर हमारा ये यूएसबी डीबगिंग भी चालू हो चुका है। अब यहाँ पर हमें बैक जाना, बैक जाने के बाद अब यहाँ पर आप देख सकते हो ये है, तो यहाँ पर ना पेयरिंग का ऑप्शन लिखा होगा, पहले आपको ये वाला करना है स्टेप बाय स्टेप, अगर आपको नहीं पता वो चीज़ मैंने आपको बता दी क्या चीज़ करना होता है। फिर दूसरा पेयरिंग, जैसे आप इस पर टैप करोगे नोटिफिकेशन आएगा, इसको यहाँ पर कर देना चालू। अब हमें ये ना यहाँ पर पेयरिंग करना है, तो ये क्या बोल रहा है डेवलपर वर्जन। जैसे आप इसमें जाओगे डेवलपर वर्जन में जाने के बाद अब यहाँ पर हमें यूएसबी डीबगिंग वाला जो ऑप्शन था यहाँ पर जाना और यहाँ पर लिखा होगा देख सकते हो यहाँ पेयरिंग डिवाइस विथ कोड, तो ये ऑप्शन देखने को मिलेगा। जैसे आप इसमें जाओगे तो यहाँ पर देख सकते हो यहाँ पर ये कुछ इस तरह से ऑप्शन आपको ऑटोमेटिकली आ जाएगा, एंटर पेयरिंग कोड। अगर आपने नोटिफिकेशन वाला चीज़ ऑन नहीं करोगे तो ये चीज़ नहीं आएगा। अब ये जो कोड है ये आपको सिंपल उसके अंदर डालना, तो जैसे ही हम यहाँ पर जाते हैं तो हमारा जो कोड है वो यहाँ पर मैं एंटर करता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हो पेयरिंग सक्सेसफुली हो चुका है। कोड सही से डालोगे तभी ये होगा और यहाँ पर ना आपका सुजुकी लिखा भी आ जाएगा कुछ इस तरीके से। ये एक छोटा सा काम था, ये आपको करना है। अब इसके बाद सिंपल हम बैक जाएंगे और यहाँ पर स्टार्ट पे हम क्लिक कर देंगे। तो जो जो चीज़ें मैंने बताई है डेवलपर वर्जन में करने के लिए वो चीज़ आप करोगे तभी ये चीज़ वर्क करेगी। आप देख सकते हो यहाँ पर आप सेटिंग में हम जाएंगे, यहाँ पर देख सकते हो यहाँ पर यहाँ पर जाने के बाद स्टॉप का ऑप्शन आ रहा है और यहाँ पर हम देख सकते हो ये सक्सेसफुली रन हो चुका है। अब इस, इस एप्लीकेशन का काम तो खत्म हो गया। अब ये है एफपीएस मीटर जो आपको एफपीएस मीटर शो कराएगा। अब सिंपल स्टार्ट पर क्लिक करोगे, अलाउ पर क्लिक करोगे और आपके एफपीएस जो वो आना यहाँ पर स्टार्ट हो जाएंगे।
बट मैं आपको एक्चुअली में बता देता हूँ, ये ना पहले आपका कुछ इस तरह से नहीं आएगा। यहाँ पर ना बहुत सारी चीज़ें आपको देखने को मिलेगी, ये सारी चीज़ें ना आपको कस्टमाइज़ करनी पड़ेगी। कुछ इस तरह से छोटा मोटा आता है, ये कुछ इस तरह से आपको फर्स्ट टाइम में देखने को मिलेगा। मैंने ऑलरेडी सेटिंग की हुई थी तो इस वजह से मेरे को ज़्यादा कुछ देखने को नहीं मिला। यहाँ पर काफ़ी सारी सेटिंग्स है, जैसे कि आपको क्या क्या चाहिए वो आप लगा सकते हैं। जैसे कि मेरे को एफपीएस मीटर ही चाहिए ओनली, इसका साइज़ जो मैं इसको बड़ा कर लेता हूँ, मेरे को इतना बड़ा चाहिए। उसके बाद यहाँ पर फिर टैक्स वगैरह ये सब आपको कितना नीचे चाहिए कितना ऊपर चाहिए ये भी आप यहाँ से एडजस्ट कर सकते हो। तो मैं इसको कुछ इस तरह से रखता हूँ, ये ठीक है। बाकी आप कुछ भी कर सकते हो, डाउनलोडिंग अपलोडिंग जो भी शो कराना चाहते हो वो सब यहाँ पर ये शो कर सकता है। वोल्टेज हो गया, पावर कंज्यूमिंग हो गया, यहाँ पर आप देख सकते हो मेमोरी हो गया, बैटरी का टेम्परेचर कितना है, सब कुछ यहाँ पर कर सकते हो। सीपीयू जीपीयू सब कुछ यहाँ पर आपको ये शो करेगा। बट मैं ओनली फोर एफपीएस रखता हूँ जिससे कि फ़ोन काफ़ी ठीक रहे। तो ये कुछ इस तरह से, और यहाँ पर ना इसको अच्छी तरीके से यूज़ करने के लिए बैकग्राउंड में कुछ इस तरह से लॉक कर देना, नहीं भी करोगे तब भी चलता है, और बैकग्राउंड में सब कुछ क्लीन कर दोगे कोई दिक्कत नहीं। आप देख सकते हो यहाँ पर ये हमारा एफपीएस मीटर चल रहा है। लेकिन अब यहाँ पर एक चीज़ ट्विस्ट है, वो क्या है, ये जो एप्लीकेशन है ना, ये एप्लीकेशन फ्री नहीं है, ये आपको परचेस करनी पड़ेगी। यहाँ पर आप देख सकते हो यहाँ पर ये माई परचेसिंग, तो ये मैंने इसका प्लान लिया हुआ एक साल वाला, इसीलिए मैं इस चीज़ को नहीं बता रहा था क्योंकि ये पेड है। बट काफ़ी सस्ती भी, ज़्यादा से ज़्यादा एक सौ नब्बे या फिर दो सौ के आसपास मिलता पूरे साल के लिए। अगर आपको यूज़ करना आप दो सौ रुपये दे सकते हो इस एप्लीकेशन के, तो दे दो, पूरी साल यूज़ करो, कोई दिक्कत नहीं। मैंने भी इसको बाइक हुआ, आप भी यहाँ पर बाइक कर सकते हो। तो कुछ इस तरह से आपको एफपीएस यूज़ कर सकते हो। अगर जब आपको उसको यूज़ नहीं करना, स्टॉप पर क्लिक कर दो, इसको भी बंद कर दो, और यहाँ पर जाने के बाद इसको भी यहाँ पर स्टॉप कर दो। देख सकते हो यहाँ पर स्टॉप कर दिया। तो कुछ इस तरह से आप एफपीएस मीटर को इनेबल कर सकते हो। जब यूज़ करना है यहाँ पर जाओ, यहाँ पर सिंपल क्या कहते हैं, यहाँ पर स्टार्ट पर क्लिक कर देना, ये ऑटोमेटिकली यहाँ पर स्टार्ट हो जाएगा। स्टार्ट होने के बाद जब तक ये आपका स्टार्ट नहीं होगा, कुछ इस तरह से नहीं दिखाई देगा, तब तक ये आपका वर्क नहीं करे। यहाँ पर जाने के बाद स्टार्ट कर देना और आपका ये दोबारा चालू हो जाएगा। तो इस इस तरीके से आप एफपीएस मीटर लगा सकते हो अपने किसी भी एंड्रॉइड डिवाइस के अंदर। तीन तरीके मैंने बताए हैं, एक तो दो तो फ्री वाले थे, एक था पेड वाला। जो भी आपको अच्छा लगे उसकी मदद से आप एफपीएस मीटर को चालू कर सकते हो। ये तो यार आज की इस वीडियो में, हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो, जब तक के लिए जय हिंद जय भारत।